Hello everyone, Today I am going to tell you the meaning of the idiom Until the cows come home Until the cows come home इस idiom का मकलब होता है For a very long time और you can say For an indefinite time कि जब time का पता ही ना हो काफी वक्त लग जाए या काफी लंबा समय खिच जाए तो उस वक्त के लिए हम यूज़ कर सकते हैं Until the cows come home इस idiom को हम sentence में कैसे यूज़ कर सकते हैं देखिए If you are waiting for an auto If you are waiting for an auto You will have to wait until the cows come home Because all the auto drivers are on strike till evening Because all the auto drivers are on strike till evening कि अगर आप एक auto का वेट कर रहे हैं तो आपको काफी लंबा समय या पर वेट करना पड़ेगा क्योंकि शाम तक सभी auto drivers जो हैं वो इसको हम दूसरे example के तुरू कैसे देख सकते हैं You can sit here and argue with me until the cows come home But you will never make me change my mind But you will never make me change my mind कि आप याँ बैठ सकते हैं मेरे साथ बैठ के बहस भी कर सकते हैं आपको जितना वक्त चाहिए आप उतना ले लिजे आप लंबे समय के लिए मेरे साथ बहस कर सकते हैं लेकिन आप मेरा माइन चेंज नहीं कर पाएंगे मतलब अगर आप चाहो कि शायद मैं बहस करके आपके माइन को शायद चेंज कर सकूँ तो ऐसा नहीं होगा तो इन दोनों सेंटेंसे में हमने उन्टिल दा काउस कम होम का यूज किया है फोर ए वेरी लॉंग पीरिएट फोर एं इंडेफिनेट पीरिएट ओप यू लॉट लॉट इंडेट लॉट इस वीडियो प्रश। लॉट प्रश। लॉट प्रश। प्रश। लॉट लॉट टी लॉट बटन आप चानल Simply Simplified थाग प्रश।